हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल सब कुछ सीखो जानो जी हाँ दोस्तो सरकार की तरफ से गैस सिलेंडर को लेकर एक बिल्कोल नई खबर सामने आ रही है कि अगर आपके पास रासन कार्ड है और आधार कार्ड है तो आपको रसोई सिलेंडर सिर्फ 276 रुपे का मिलेगा एक जुलाई 2018 से आपके पास चाहिए HP का सिलेंडर हो इंडियन का हो या भारत का हो आप इस स्कीम का फायदा किसी भी सिलेंडर में उठा सकते हैं तो यह पूरा अपडेट क्या है यही पूरी ख़बर आज हम आपको अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं तो इस वीडियो को ध्यान से आखिर तक देखते रही है दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे इस वीडियो के लिए माफी माँगना चाहता हूँ जिसमें मेरे बोलने की गलती को जैसे लोगों को काफी कन्फियूजन हो गई और लोग जो हैं मुझे थोड़े नाराज होगें तो मैं उन्हें सोरी बोल बोल कर उन्हें मना रहा हूँ अगर आपने इस वीडियो को देखा होगा तो जो गलती मुझे होई यह आप जानते होंगे तो मैं आप से फिर से माफी चाहता हूँ तो चलिए चलते हैं आज के खबर की तरफ दोस्तो जो न्यूज हम आपको बताने जा रहे हैं यह न्यूज बिल्कुत सची है और यह आपको बहुत अच्छे चैन्यूज चैनल की वेबसाइट पर मिल जाएंगी आप देख सकते हैं हमारे सामने यह न्यूज है लेकिन जो परिवार गरीब हैं वो लोग बार बार बड़ा सलेंडर नहीं ले पाते हैं तो इसलिए सरकार ने उन लोगों के लिए बहुत अच्छा इंतजाम किया है और एक नई स्किम निकाली है कि अगर वो लोग चाहें तो वो लोग अपना 14 किलो वाला सलेंडर दे कर उससे थोड़ा छोटा सलेंडर 5 किलो वाला ले सकते हैं और उसे रिफिल करा सकते हैं जिसका प्राइज सरकार ने बहुत ही जादा कम रखा है सिर्फ 276 रुपे और इसमें की भी जो सबसेडी होगी वो उनके बैंक में भेज दी जाएगी तो उन्हें ये सलेंडर इससे भी कमका पड़ेगा यह योजना 1 जुलाई 2018 से लागू की जाएगी अगर आप इस योजना का लाब उठाना चाहते हैं तो आपको राशन कार्ड और आधार कार्ड और अपना एक फोटो और आपके सभी फैमिली मेंबर का आधार कार्ड होना अनिवार रहे है आप इतनी चीज़ें लेकर अपने गैस सिलेंडर आफिस में जा कर देंगे तो आप जो है इस योजना का फाइदा एक जुलाई 2018 से बिलकुल आसानी से उठा सकते हैं तो गैस सिलेंडर को लेकर एक बहुत अच्छी स्कीम है जो गरीब लोग है उन लोग के लिए कि उनको अब 276 रुपे का सिलेंडर पड़ेगा उसमें भी उनकी सबसेड़ी वापस दे दी जाएगी उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू करेंगे थैंक्स पर वोचिंग